हेलो स्टूडेंट्स, आज की क्लास में हम लोग करेंगे काइनेमेटिक वेरिएबल्स। तो काइनेमेटिक्स का जो पहला चैप्टर है मोशन इन straight line, उसमें हम लोग क्या-क्या चीज़ें कर चुके थे एक बार रिवाइज कर लेते हैं। हम लोगों ने इंट्रोडक्शन किया था जहाँ पे बेसिक मोशन की डिफिनीशन हम लोगों ने जानी थी, रेफरेंस फ्रेम के बारे में जाना था और कोई ऑब्जेक्ट ने कितना मोशन किया, what is the quantity of motion, distance और डिस्प्लेसमेंट के टर्म्स में जाना था। फिर डिस्टेंस और डिस्प्लेसमेंट से आगे बढ़े थे कि मोशन कितना फास्टली या स्लोली हो रहा है, मोशन की रेट क्या है, तो उसको बताने के लिए स्पीड और वेलोसिटी दो काइनेमेटिक वेरिएबल है। और स्पीड और वेलोसिटी में हम लोगों ने एक वीडियो किया था एवरेज स्पीड और एवरेज वेलोसिटी पे, और एक किया था इंस्टेंटेनियस स्पीड और इंस्टेंटेनियस वेलोसिटी पे, ये देखने के लिए कि हमें जो उसकी फास्टनेस है, स्लोनेस है या रेट ऑफ मोशन है वो एक लॉन्ग टाइम इंटरवल में चाहिए या फिर एक इंस्टेंट पे चाहिए। तो अगर आपने ये वीडियो नहीं देखे हैं तो ये जरूर देख लीजिएगा और चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा, जिससे आपको ऑटोमेटिक अपडेट्स मिलते रहें नए वीडियोस के। आज हम लोग उससे आगे बढ़ेंगे। काइनेमेटिक वेरिएबल्स वो वेरिएबल्स हैं जो मोशन को डिस्क्राइब करने के लिए यूज होते हैं। अब एक पार्टिकल मूव कर रहा है, पार्टिकल अगर straight line में मूव कर रहा है तो उसके मोशन को डिस्क्राइब करने के लिए हम लोग पोजीशन, डिस्प्लेसमेंट, वेलोसिटी और Acceleration ये वेरिएबल्स यूज करते हैं। पोजीशन, डिस्प्लेसमेंट, वेलोसिटी ये टर्म्स हम लोग डिस्कस कर चुके हैं। तो आज हमारा फोकस रहेगा Acceleration. तो Acceleration करने से पहले बात थोड़ा सा रिवाइज कर लेते हैं। जैसे मान लीजिए ये एक पार्टिकल है जो कि एक straight line में चल रहा है और ये ओ पे ऑब्जर्वर है ओरिजिन पे, और पार्टिकल चलते चलते पी पे पहुंचा और उसकी पोजीशन किसी भी समय मोमेंट पे एक्स है। तो ये पोजीशन तो हमें मालूम है स्पेस में लोकेशन बताती है, इसलिए देखिए मैंने जब मैं क्लास में पढ़ाया था तो मैंने लिखा था position is location in the space, object कहाँ पे है, पार्टिकल अगर हमारा ऑब्जेक्ट है, भाई ऑब-, जो ऑब्जेक्ट है वो पार्टिकल हो सकता है, बॉडी हो सकती है। तो अभी हम लोग शुरुआत की काइनेमेटिक्स में पार्टिकल को डिस्कस करते हैं, पॉइंट मास को। जब मल्टीपल पॉइंट मासेस होते हैं तो उनको रिजिड बॉडीज बोलते हैं या बॉडीज बोलते हैं। तो उसकी जो स्पेस में लोकेशन है वो बताने का काम पोजीशन करती है। अब वो पोजीशन चेंज हो रही है एक्स वन से एक्स टू, तो मतलब पार्टिकल चल रहा है, डिस्प्लेस हो रहा है। डिस्प्लेसमेंट और डिस्टेंस निकालना हम लोग कर चुके हैं। अब वो डिस्प्लेसमेंट या डिस्टेंस टाइम के रेस्पेक्ट में हो रहा है, तो अगर हम उसकी ये टाइम के रेस्पेक्ट में कितना उसका डिस्टेंस या डिस्प्लेसमेंट कवर कर रहा है उसकी रेट निकालें तो स्पीड या वेलोसिटी बन जाती है। Average speed delta S upon delta T, total distance upon total time, average velocity total displacement upon total time, delta R upon delta T. और जब हम इंस्टेंटेनियस करते हैं दोनों, चाहे स्पीड या वेलोसिटी, मैंने बताया था एवरेज स्पीड एवरेज वेलोसिटी दो अलग अलग टर्म है, बट इंस्टेंटेनियस स्पीड और इंस्टेंटेनियस वेलोसिटी दोनों एक ही टर्म है। और क्या होंगे, तो इंस्टेंटेनियस करते वक्त ये टाइम इंटरवल छोटा होकर dt बन जाएगा और ये जो delta x upon delta t होता था वेलोसिटी में वो dx बन जाएगा। तो इंस्टेंटेनियस वेलोसिटी होती है dx अपॉन dt और इंस्टेंटेनियस स्पीड इंस्टेंटेनियस वेलोसिटी का मैग्नीट्यूड होता है, मॉड होता है, क्योंकि वो हमेशा पॉजिटिव होती है। तो ये देखिए कर चुके हैं हम लोग, इंस्टेंटेनियस स्पीड भी dx अपॉन dt है, इंस्टेंटेनियस वेलोसिटी भी dx अपॉन dt है। डिफरेंस ये है कि इंस्टेंटेनियस वेलोसिटी एक वेक्टर है तो उसमें एक डायरेक्शन है, और डायरेक्शन होता है डायरेक्शन ऑफ मोशन, कहाँ पे, तो जैसे मान लीजिए इस मोमेंट पे मुझे Velocity चाहिए तो इस मोमेंट पे इंस्टेंटेनियस Velocity, इस मोमेंट पे जो टेंजेंट होगा उसके अलोंग, यहाँ पे इंस्टेंटेनियस Velocity चाहिए तो इसके टेंजेंट के अलोंग, यहाँ पे इंस्टेंटेनियस Velocity चाहिए तो इसके टेंजेंट के अलोंग। क्योंकि जब हम छोटे टाइम की बात करेंगे तो जैसे एवरेज Velocity किधर होती है, एवरेज Velocity होती है जैसे मान लीजिए ये इनिशियल पोजीशन है, ये फाइनल पोजीशन है, तो एवरेज Velocity होती है डिस्प्लेसमेंट यानी कि कॉर्ड के अलोंग। अब मुझे टाइम इंटरवल जब छोटा करूंगा तो फाइनल पोजीशन इनिशियल पोजीशन के पास आती जाएगी, फाइनल पोजीशन इनिशियल पोजीशन की जितना पास आती जाएगी उतना इनको मिलाने वाली जो लाइन है वो कॉर्ड से टेंजेंट बनती चली जाएगी। कॉर्ड से टेंजेंट, ये देखिए आई पे टेंजेंट बन गई, क्योंकि आई और एफ जब कोइंसाइड कर जाएंगे, एफ और आई एक ही जगह आ जाएंगे, तो ये कॉर्ड जो है वो टेंजेंट बन जाएगी। इसलिए इंस्टेंटेनियस Velocity हमेशा किसी भी टाइप के मोशन के लिए टेंजेंशियल होती है। लेकिन बात है कि straight line में टेंजेंट तो उसी लाइन के अलॉन्ग ही होगा। अब देखिए अगर किसी ऑब्जेक्ट की हमने Velocity निकाल ली और वो कांस्टेंट आई, मतलब पार्टिकल की स्पीड भी फिक्स है और डायरेक्शन भी फिक्स है। देखिए ये जो नीचे मैंने एक लाइन दिखाई है, देखिए पार्टिकल की स्पीड भी फिक्स है और एरो देखिए सब राइटवर्ड है, उसी स्पीड से उसी डायरेक्शन में चला जा रहा है। Velocity एक वेक्टर है तो कांस्टेंट तभी होगी जब स्पीड यानी कि उसका मैग्नीट्यूड और डायरेक्शन यानी कि उसका डायरेक्शन ऑफ motion दोनों सेम होते हैं। एक पार्टिकल एक लाइन में और एक ही डायरेक्शन में चला जा रहा है, तो ये जो motion होता है इसे बोलते हैं यूनिफॉर्म motion. यूनिफॉर्म motion ऐसा नहीं कि सिर्फ स्पीड कांस्टेंट हो। लिखा है एक क्वेश्चन, आपको बताना है ट्रू और फॉल्स। एक पार्टिकल की स्पीड कांस्टेंट है तो क्या इसकी Velocity भी कांस्टेंट होनी चाहिए क्या? मतलब क्वेश्चन फिर से मैं बोल रहा हूँ, if speed of a particle is constant then it must mean velocity is also constant, true और फॉल्स? तो इसका आंसर है फॉल्स। स्पीड कांस्टेंट है तो जरूरी नहीं कि Velocity भी कांस्टेंट हो। जैसे मान लीजिए यूनिफॉर्म सर्कुलर motion है, एक पार्टिकल सर्किल में घूम रहा है फाइव मीटर पर सेकंड से, लेकिन सर्किल में घूमते वक्त तो डायरेक्शन बदलती रहती है, तो स्पीड कांस्टेंट है बट डायरेक्शन बदलने से वो Velocity वेरिएबल मानी जाएगी। तो uniform circular motion uniform motion नहीं है, भले उसमें यूनिफॉर्म आ रहा हो, एक जान लीजिए uniform circular motion UCM uniform motion बिल्कुल भी नहीं है। तो अगर एक पार्टिकल लगातार उसी स्पीड से उसी डायरेक्शन में चला जा रहा है तो ये यूनिफॉर्म motion है। अब ऐसे यूनिफॉर्म motion तो आपने पढ़ा होगा लॉ ऑफ इनर्शिया। अगर कोई पार्टिकल बिल्कुल आ, कोई फोर्स ना लगे तो जितनी स्पीड से जिस डायरेक्शन में चल रहा है वैसे ही चलता रहेगा। तो उल्टा भी है, अगर कोई पार्टिकल उसी स्पीड से उसी डायरेक्शन में चला जा रहा है तो इसका मतलब है कि उस पर कोई भी फोर्स नहीं है। तो अगर एक पार्टिकल की Velocity कांस्टेंट है तो यानी कि उस पर फोर्स जीरो है, यानी कि उस पर बाहर से कोई फोर्स नहीं लगा, और उस पर जब बाहर से कोई फोर्स नहीं लगा तो उसमें कोई Velocity में चेंज भी नहीं हुआ, Velocity का रेट ऑफ चेंज भी जीरो है। उस Velocity के रेट ऑफ चेंज को ही हम Acceleration कहते हैं, और इस यूनिफॉर्म motion में Acceleration जीरो है। तो अगर motion यूनिफॉर्म ना होता, या तो Velocity में स्पीड बदल रही होती, या तो Velocity की डायरेक्शन बदल रही होती, या स्पीड और डायरेक्शन दोनों बदल रहे होते, तो हम बोलते कि पार्टिकल इज एक्सेलरेटेड, पार्टिकल में Acceleration है। तो अगले देखिए मैंने यही लिखा है, Acceleration में ही मैं पहुंच रहा हूं कि अगर पार्टिकल की Velocity चेंज हो रही है, मान लीजिए we one से we to हुई, V1 से V2 हुई, पार्टिकल की वेलोसिटी चेंज हुई, तो हम बोलेंगे पहली बात तो ये मोशन नॉन यूनिफॉर्म है क्योंकि वेलोसिटी चेंज हो रही है। तो जो rate of change of velocity with respect to time है, जो वेलोसिटी के बदलने का रेट है with respect to time, rate क्या होती है? रेट जैसे रन रेट होती है, total number of runs divided by total number of overs, overs time period बता रहे हैं। तो वैसे जो वेलोसिटी का रेट ऑफ चेंज होगा तो वो अगर एक बड़े इंटरवल में निकालेंगे तो एवरेज, और छोटे से डिफरेंशियल टाइम में निकालेंगे तो इंस्टेंटेनियस। तो अगर मान लीजिए मुझे एवरेज Acceleration चाहिए तो मैं लिखूंगा change in velocity upon change in time, change in velocity final velocity minus initial velocity, v2 minus v1, change in time final time, final time instant minus initial time instant, t2 minus t1। तो ये बन जाएगा delta v upon delta t। यही है एवरेज Acceleration या Acceleration का basic definition, delta v upon delta t। और अगर हमें इंस्टेंटेनियस Acceleration चाहिए होगा तो टाइम इंटरवल छोटा करेंगे तो डेल्टा टी बन जाएगा dt, तो इंस्टेंटेनियस Acceleration बन जाएगा dv upon dt। Instantaneous acceleration क्या बन जाएगा? dv upon dt। Average acceleration क्या है? Delta v upon delta t। Instantaneous acceleration क्या है? dv upon dt। और Acceleration होता क्या है? Acceleration होता है rate of change of velocity with respect to time. Next video में हम इसी चीज को और डिटेल में।